इंडिया पे नहीं हो सकते हैं मनोष्टिवारी के लिए मनोष्टिवारी पेशली बाद 3,90,000 वोट से जीते थे और उसके पहले उन्होंने सीला दिक्षित को हराया है वहाँ पे मनोष्टिवारी 14,500 कोड़ोर का काम अपने संसदिये छेतर में किये हैं 14,500 कोड़ोर का और पूरे दिल्ली में जो साथ सांसते हैं उसमें सबसे ज़्यादा पबलिक से मिलने वाले मनोष्टिवारी यह बाद सत्ते हैं सबसे ज़्यादा और वी-जयchmal के जो आठ्स विधायक है जो डिली में जीते हुए उसमें छे टीन विधायक इनके संसद्यय च्छेत्र के और तीन विधायक जो जो ओर ऑफ़लेंवें कर और जो है उसके बगल के इनके इंफिल्यंस में होके जीते हैं तो मनुश्तिवारी जो है वो इस बार साड़े चार से पांच लाख भोटों से जीतेंगे जरूर क्योंकि संदीप दिक्षित खुदी जो है नहीं चाहते है कि कनिया कुमार जीतें और यहां तक कि राहूल गांधी भी नहीं चाहते है कनिया कुमार जीतें और कमाल क पूछना बनता है तो यूट्यूबर बीजिपी नेता से हम सवाल कर रहे हैं बिलकुल और आपने नाम ले लिया दो कमिटमेंट की बात कर ली आपने सारी चीजों को इस तरीके से आप तो बिलकुल पके मंजे हुए खिलाडी के तौर पर प्र पॉलिटिकल खिलाडी के तौर पर आज बात कर मुझे लगी नहीं रहा है कि इससे पहले करीबन एक दो महीने पहले जब आपसे हमारी मुलाकात हुई तो आप वही मनिश कश्यप हैं जो आज हैं आज तिरपुरारी कुमार तिवारी हमारे साथ बैठे हैं यह कहना सही रहेगा ना हाँ मेरे दादा जी ने या रास्तरम शजगार और रास्ट्रवाध दोनो राष्टवाध है तो रोजगारा आएगा हeten यहागा एकदम हंडेट परसेंट आएगा और रोजगार जो है राष्ट्रवाधी लोग ही देते हैं तो रोजगार और राष्टवाद दोनों चलेगा भूके पेट भजन कब तक हो गा भूकेट क्यों मतलब कि कौन भूखा है आप पता ही तो आप सिलिंडर पर कुछ नहीं बोल रहे हैं कैसे पहंगाई पर कुछ नहीं बोल रहे हैं जैसे कॉंग्रेसी लोग क्या करते हैं कि 2014 का गयस का प्राइज दिखाते और 2024 का आप ऐसे मत दिखाईए आप 2004 के गयस का प्राइज दिखाईए फिर 2014 यह 10 सल मनमोहन सिंह का कारेकाल हो जागा और 2014 से 2024 यह 10 सल मोधी जी के कारेकाल हो जागा तो percentage of increment जो है प्राइज का आपको मोहन सिंह के कारेकाल में जादा हुआ था पेट्रॉल और डिजल जो है 2004 में जो है साइसे 38 यह 40 रूपया के आसपास था और हाइक हुआ तो साइसे 75 यह 78 रूपया के आसपास मितलब मेरी जनकारी आप लोग किलियर कर सकते हैं ठीक है मोधी जी के कारेकाल में 78 से मिला और 100 मोधी जो है 00 तक गया तो आप जब compare करेंगे तो जरेंडर मोधी जी के कारेकाल मेंавайे जो है कम हुआ और उनके कारेकाल मेंटनाu दमेशल ज्यादा हुआ मजबूरी में कुछ लोग चड़ रहे यह बात सत्य है मैं जुटला नहीं रहा लेकिन उस समय साइकल खरिदने में लोगों का हालत खराब हो जाता था ओज मोटरसाइकल वह भी बुलेट पर लोग चड़ रहे तो यह बात सत्य है कि महंगाई बड़ी है इस बात को मानता अग कोंग्रेस के तुलना में वह महंगाई बहुत कम बढ़ी है और महंगाई आगे भी बढ़े गी ऐसा नहीं नहीं बढ़े गी आप कंपेर कर रहे हैं महंगाई बढ़ी है मनिशस्क कर सब कर देए महंगाई पर कंट्रोल वाली तो बीजेपी के सारेकार में महांगाई बहुत कम बढ़ती है आप अपने डिस्पले पे आपको पास बड़ा बड़ा टीवी हो गया मैक्स अब या बहुत सारी कंपनियों का टीवी हो गया अप लगा ये डिस्पले पे और लोजिकली दिखाई ये 2004 से 2014 का तुलना कीजिए औ यहां पर जो है नीचे जो है बहुत बड़ा ओफिस है और कल को कोई बंगला देशी या रोहंगिया आके कहे कि इसमें से आधा हमें दे दो आप बताईए वहीं कॉंग्रेस के जो है परदान मंत्री कहा करते थे कि पहले आदा हक जो है इनका है उनका है पलाना एका है डिकाना का ऐसे है वैसे है वहीं आज जाके देखिए जो है पाकिस्तान का हालत खराब हो गया है क्योंकि नरेंदर मोधी जी ने जो कस्मीर के कर से बड़ा बड़ा एज़न्सीजोभाए अम Ricky का नाम मैं नहीं बता पा रहा हूं कल का नेuseजगर इसने बोला कि Amirka को जो है मोधी जैसे परदान मंत्री वह सकता है तो पूरा दुनिया मोधी का परशंसा कर रहा है और विपक्छ च्छ वह ने तक का इंतसार क्यों किया कि मा की बात को टाल नहीं सकता था मा की इक्षा थी मा को खुशी हासिल होगी इसलिए मैंने बीजेपी जोएंड किया मैं सच कहुं तो मुझे इंटर्वीव में पहले ही कहा कि मुझे लगता था कि मुझे यहां से टिकट मीलेगा पेरी बाते दूर तक नेउपहोचे नई है यह करूंगा तो उन्होंने बोला कि फिर ठीक है आप हमारे साथ आई और आप यह काम कीजिए हम सपोर्ट कर रहे हैं तो फिर क्या दिकत है तो मैं साथ में आया और मैं अभी करने का मोका मिला बहुत सारी चीजे बहुत सारी चीजे जो है इंटर्नल बात्चीत होती है जो निउस चैनल के माध्यम से हम नहीं बोल सकते हैं और आज मेरा पहला दिन है तो पहला दिन है सुलीप मत चड़ाई यह लोग बढ़िया तरीके से जवाब आप दे रहे हैं आपको पता है बाहर क्या हो रहा है आप अंदर है ठीके जिसको जो बनना है बनी जाएंगे हमें सारा एक ची बताईए कि 2020 में भी आपने चुनाव लड़ा था लड़ा था क्या सोचा था कि यूट्यूबर से अचानक से क्या म और था है को शिवा है प्रेस रावल एक जगह कहते हैं बारत का सारा यूओ कहता है कि राजनिती गंदा है और गटर है और गंदा गटर है तो उसमें जब अच्छे लोग आएंगे तब तो वो साफ होगा तो हम जैसे अनेकों यूओं को आना चाहिए उसमें आना ही चाहिए गंदिगी को साफ करने के लिए बीजेपी के साथ नेता उसको साफ कर रहे हैं नरेंद्र मोधी जी ने बहुत हद तक उसको साफ कर दिया बहुत हद तक